नमस्कार, हाम्रपात्र को परंपरा रसंस्कृति विशेश यू अवियान मा यहारूलाई स्वागत्छ सातों अध्याई सार्वाग्यान निधान पुस्तकधरा रुद्राक््षमाला धारा भाग देवी बदनाम बुजे बसत्तुमे त्रैलोक्य माता चिरं मुकं करोति बाचालं पंगुलं लंगयते गिरिं यत्क्रीपातम हम बंदे परमानन्नमादवं नमो भगवते तस्मै व्यासायामी तते जसे यश्य प्रसाद दक्षामी महादेव्या कथामिमां नारायनम नमस्कृतं नरंचै बनरोत्तमं देविं सरसुतिं व्यासां ततो जय देमुदी रहेत साष्टांग नमनंकृत्ता स्री स्वस्तानिं परमेश्वरियं कथायाम सुदो पमां देव्याम सुरुत्ता विष्ट फलम लवेत ओम स्री स्वस्तानि परमेश्वरियाई नमो नमहां कुमार्जी आग्यागन उन्च हे अगस्ते मुनी सती देविले यग्यकुंडमा फाल हानी प्राण छाडेको देखी त्यहां रहेका दक्षे प्रजापती का तेतिसकोटी छोरी ज्वाई ब्रह्म्हा विष्णु आधी देवता रिशी यच्छ गंदर्व किन्नर दैते सबैले आश्चरे मा परदै भन्न लागे हे भगवान कस्तो अनर्थ भयो यो पवित्र यग्यमा यस्तो किन भयो के महाधेवर श्रति देविलाई यग्यमा निमंत्रना नगर्दा यस्तो भयको होता सबै जना यस प्रकार भन्दै आश्चरे मांदा भये एक चिनपची अकस मा धुलो उड़ी आकास मा व्याप्त भई अंदकार भयो बायू पनी विपरिद्धिशा मा तेज तेज ले बहन लागे हो बीना बादल में गर्जन हुन लागे हो रा आखा मा धुलो परी सबै देवता हरू भूमी मा गोप्ट पर न लागे कसे लाई हावाले उड़ाई ल पर न लागे कती आपना सरीर को सनरक्षन गर्नती रलागे यस्ता तरहले महा उतपात भयो रईयो देखी दक्षप्रजापतिले मन धहीरे गरी आपना सबै छोरी ज्वाई हरलाई भन्न लागे हे छोरी ज्वाई हरू ब्रह्मा विश्णु महां देवता भयको इस्थान मा डड़ाउनु पर दैना किना भने हमरो यग्य महां चा पवित्र सा सती देवी ले ठुलो अंकार गरी यग्यमा हां फाली यसरी दक्षले अनेक प्रकार ले बुझाई आपना गुरु ब्रिहस्पति रिशी छवु गई भन्न लागे हे गुरु अब कसो गरौं अनर्थरा हा पहाकार भयो यो उत्पातला कसरी शाम्य पार्णी सती देवी ले यग्यमा हां फाली प्राण त्यागे को देखेरा अती दुखी थुदेई नारदरिशी ततकाल बायु वेगले चाड़े कैला स्पुगेरा श्री महादेव का चरण मा दंडवत प्रणाम गरी बिन्तिकर न वायो यस्तो खबर हजुर समक्षे भन्न पनी सक्दिना पापिष्ट दक्षेले भनेयो त्यो कहां को देवता हो त्यो हाम्रो सभाको न शुखाओनी महा देविला यग्यमा न बोलाउदा मलाई क्ये होला यस्ता प्रकार ले हजुर को ठूलो निंदा गर्दै मुख मा आयस समको बचन लगायो दक्षेले तो भने को सुनी सहन न सकी अत्यनत क्रोध गरी लात्तिले भूमी महानी कसे को मुख नहेरी राता राता आखा पारी यग्ये को प्रदश्छिना गरी हजुर को नाम लियेर सिव शिव भन्दै माता सती देविले यग्ये कुंडमा फाल हानी प समाचार हजुर समक्ष बिन्ति गरों बनी आयको हुँ यो ठुलो अनर्थ भायो ये सरी नारत मुनी ले भने को बचन शुनी स्री महादेब ले आग्या गरनू भायो हे नारत मुनी के युक कुरा शत्य हो के मेरी प्राण प्रियाले अग्निमा प्रवेश करी प्रान छाडे श्री महादेव को कुरा सुनी नारद ले भन्न लागे। श्री महादेव ले भन्न लागे। श्री महादेव को कुरा सुनी नारद ले भन्न लागे। महादेव ले फेरी सीर को जटावाटा और को पनी एवटा रो निकाली भूमी मा पचार नुबायो। तेश पची पनी प्रित्वी डोलाए मान गरी शिहना आद गरे जही गरजी। हजार सुर्य का जस्तुत तेज भैका मुंड माला लगाया का दाहिने हात मात्री शुल्ली एका भिश्यन मूर्ती भैका बीर भद्र प्रकट भैरा स्री महादेव समक्षय बिन्ति गर्न लागनु भायो। के हामी हरू अबयो सारा ब्रह्मान डलाई तहास नास बनाऊं। के सबै समुंद्र हरलाई एकई शिनमा सुकाऊं। के हामी विश्यनु आदि नाम गरी एका सारा देपता हरलाई एकई शिनमा भस्मगरूं। अथवा सबै रिशी हरलाई हजुर हर्शमक्षय माधेर लियाओ। कोई देवतालेती मी हरको प्रतिकार गरना आये भने सबैलाई जलाई दिनू यो बेलामा केही सोंच विचार न गरनू। फेरी विशेस गरी विश्यनु लेती मी हरको कारे मा अबरोध गरे को खंडमा उनी हरलाई पनी बाग ही न राखनू। श्री महादेव को यस्तो आग्या सुने रा नन्नी भ्रेंगी। शाथे साथ समुद्र समेत कमपित भये। प्रित्मी जल र आकासमा रहने शंपूर्ण जिवात्मा हरू सबै डरले त्राही त्राही भये। दक्च प्रजापती का यग्यमा पनी अनेक प्रकार का उत्पात हुना लागे। ठूलो आधी आई सर्वत्र धूलो उड़ी अन्दकार भयो साथे अकासमा गिद्य काग आधी कराई। देवता हरू तथा यग्यमा रहेका देवता यग्यमा पुग्न लागे। दक्च प्रजापती का निंती आ आपना अस्त्र सस्त्र लियेरा बीर भद्र महाकालीलाई प्रहार गरन लागे। यस्ता प्रकारले परस्पर युद्ध भयोर दुबैतीर का सेनाले महा घोर संग युद्ध गरेरा शिहनाद गर्दा भये। देवताले पनी बीर भद्र महाकाली माथी अनेक सस्त्र अस्त्र छेपण गरे। केके भने ब्रह्मास्त्र, इंद्रास्त्र, देवास्त्र, बरुनास्त्र, अग्नियास्त्र, तोमर, भिंदिपाल, गदा, खडग, मुशल, नागपास, त्यादी। येस्ता तरहाशंगा आफु हरलाई दक्षे का सेनाले प्रहार गरे को देखी, बीर भद्र का गर्ण हरले पनी ठूलो सब्द संग गर्जी फाउज बित्र पसेरा, भये जती का देवता तथा अन्ने गर्ण हर को टाव को निमोठी खाए, उनिहर का हात खुटा भाचेरा चुन चुन गरे, फेरी मा कालीले काल जस्तै खड़ गली, राता राता आखा गरी, बर्षा काल मा मेग जई गरजेरा, म्रिग का फाउज मा सिह गय जई, सुके का पराल मा आगो लागे जई, छड़ भर में धेरे को नास गनु भयो, फेरी बीर भद्रले आफु माती सस्त्र अस्त्र बर्षाय को देखी, क्रोध ले, नंदी, भ्रिंगी, चतुष्ठी, योगी नी, भूत, प्रेत, पिशास, प्रथम गण समेतले, सत्रुपक्ष का देवता हरु मद्ये, कसे को सीर्चुत्याय, कसे को मा सुखाय, कसे को तानी तानी रगत चुष्ण थाले, रगतले म अंदर्वा किन्नर दैत्य नाग दक्षप्रजापती का सेनाले महाकाली माती, सस्त्र अस्त्र बर्षाय, तरती सस्त्र अस्त्र महाकाली रबीर भद्र माती परना साथ भश्म हुने गरते, महाकाली चतुष्ठी, योगी नी, भूत, प्रेत, पिशास, प्रथम गणले, फेल दक्षप्रजापती का सेनालाई पल भर में सखाप पारे, विशम ज्वरले सबै का सरीर मा प्रवेश गरी बिहोस कराए, तेस पची बैकुंटनात विश्नुले संपुर्ण देपताहरला बिहोस भाय को देखी, आपना सरीर बाट सित ज्वर उत्पन्न गरी सबैलाई होस मा ले आउनु भायो, फेरी नाना सस्त्र अस्त्रली अगनिका ज्वालामा पुतली जैं गयरा, बीर भद्र माथी जाई लागनु भायो, बीर भद्रली पनी त्रिसुल उठाई सिहनाद गरी, सुके का कर्म आगो लागे जै गरी, छण भर बैं दक्षप्रजापती का कोटे को गरनले पायका जाती देवता समाती यग्यमा हालेर भस्म गरना लागे, बीर भद्रले यस्ता आता रहले दक्षप्रजापती का सेना लाई मार दे यग्य विद्वन्च गरे को देखी विश्णु ले अत्यंत क्रोध ले राता राता आखा पारेर नाग ले जै निश्वास गर्दा जै सुसकेरा हाली अगनी का ज्वाला जस्ता भई बाया हात ले पांच जन्य संका बजाई दाईने हात ले कवमुदी की गदा उठाई शंघार कालमा रूद्र गय जै गरी बीर भद्रका सेना माती जाई लागनु भायो त्यो देखी देवता यक्षगंदर्वत द ज्वाला जस्तो तेज निकाली खडग उठाई चतुस्ठी योगीनी भूत प्रेत पिशाच प्रथम गण सहित भयर लड़न लागनु भायो जसरी ठुलो बायू चल्दा मेग खंड खंड भई फाड़ता चा तेस्ते प्रकारले देवताहर का सेना लाई दस दिशामा भगा बिशनुले बिर भद्रको चाती ताकी कौनी धिकी गदा प्रहार गनु भायो गदा को चोट चाती मा परेपची बिर भद्र भूमीमा लरदा मुर्चा परनु भायो फेरि बिशनुले नम्दी भृंगी चतुस्ठी योगीनी भूत प्रेत पिशाच प्रतम गणलाई संख खबजाई गदा प्रहार गणु भयो तेसका चोटले कोई भूमी मा परी मुर्चा भयो कोई भागन लागे देवता यक्षय गंदर्वा किनर हले धन्य धन्य विश्णु भनी जय गान गरी पुस्प ब्रिष्टी गरे ती देवतार यक्षय गंदर्वा किनर दैते नाग दक् मुर्चा भई रहका महाबीर बिर्भद्र कायकान मा परे तेस पची उमांको होस खुलियो आपना सेना हरू कोई भूमी मा परे का कोई भागन लागे का देखे पची बिर्भद्र अति क्रोधित भई काल समान त्रिशुल उठाई नारायन लाहेरी बेगले प्रहार गनुबायो त्यो त्रिशुल श्री विष्णुको छाती मा बजरन पुगयो रतिसको बेदना सहन गर्ण न सकी रण्भूमी मा लडेर नारायन मुर्चा पर्णुबायो बिर्भद्र अति क्रोधित भई नारायन लाहेरी प्रहार गर्णुबायो पनी कसेलाई निमोठेर मारे कसाई को काखी मा हात ले प्वाल पारी मुख लगाई रगत प्यू न लागे कसेलाई पकरी यग्यमा होमेर अमारे यसता प्रकार ले देवताहर का सेना को नास बयो रचार एतिरा हाहाकार मची न थालेो यता बीरभद्र का सेना ले जय जय भनी कराये को सब्दले मुर्चा परेर भुमिवन लडिरोनु भयका विष्णु को कानमा परेो मुर्चा बाटा ब्यूजी एरदा बीरभद्र र माकालीले दक्षको यग्या बिद्धोंच गरी कोटी कोटी देवतार दक्षका सेना को नास गरेको देखी अति कृद्ध भई विष्णुले भन्न लागनु भयो हे पापिष्ट बीरभद्र आजमा तेरो प्राणली दक्षको यग्या पूर्ण गराऊला यस पछी संपुर्ण देवताहर लाईशन तो सोला अब एक आदस रुद्र तेरो साहेक भई आय पनी तेरो रक्षया गर्न सकनी छैना यती भनी विष्णुले संपुर्ण दुष्टको नास गर्ने सुधर्षन चक्र देखाऊनु भयो यस तो छुद्र बचन सुनी बीरभद्रली क्रोधित भै विष्णुला भन्नु भयो है पापिष्ट विष्णू संपूर्ण दुष्टकू नास गरने चक्र भनी देखायायार मेरो नास गर्चु भनीश तेरो संपूर्ण पराक्रम को साथ त्यों चक्र म माथी प्रहार गर म प पनी देखी आलचू त्यो चक्र पूर्वकाल मा ताईले सिवजी को आराधना गरी प्राप्त गरेको होस। यसको दूरुपयोग गर्दै सिवगर्ण मा थी प्रहार गर्नी तेरो हिम्मत्पनी हेरी आलम। बिर्भद्र को यो बचन सुनी विश्नुली क्रोधित भई बिर्भद्र लाय ताकी सुदर्षन चक्र लाय देखी नंदी भ्रिंगी चतुष्टी योगीनी भूत प्रेत पिशाच प्रथम गणले त्राही त्राही महादेव भंदे महावीर बिर्भद्र रा महाकाली का सरण मा परे जसरी समुंद्र मन्थन गर्दा निश्की एको काल कुट बिस महादेवले निलनु भायको तियो तेसे गरी विश्नुले फाले को ते चक्र लाय निलना बीर भद्र रले पनी तुरूंते आपनों मुख बाउनु भायो साथ है ते चक्र भगवान बीर भद्र का मुख मा परे र तेस चक्र लाय निलना तयार होनु भायो त्यो देखी विश्नुले च ते संबादे श्री स्वस्थानी पर्मश्वर्य बर्त कतायां दक्षे शेना बद एवा विष्णू बैकुंठ गमनो नाम सब्तोमू ध्याय श्री उभा महेश्वरया म्यामुदुमां। उपनेतु मंगलं बसकल जगन मंगलालाय श्री मांधिन करकिरण निभू धितनाब नरी नदल निभ्यक्षन क्रिष्ण। काले बर्सत परजन्य, प्रिथिवी सश शालीनी, देशुयम छो बर ईटू, ब्रमना संतू निर्भया, अपुत्रा पुत्रिना संतू, पुत्रिना संतू, पूत्रिना, निर्धना सदना संतू, जीबान्तू, सर दम सतं। यत्राईब गंगा यमुनाच तत्र गुदावरी शिन्दु सरस्वती चान तिर्थानि शर्वानि बसंति तत्र यत्राचितु दार कथा प्रसंग याकुन्देंदुतु सारहार दवला यासुब्रवस्रा बृता याबिना बरदन्ड मंडित करा यास्वेत पद्मासना यम् ब्रम्माचित संकरा प्रमृति भीर देवै सधाम बंदिताम सामांपात सरस्वतिम बगवतिम निशे सजाध्यापहा काये नबाचा मनसें देर्बा बुद्धात मनावान शुर्थे सुभावात करोमियत सकलंपरस्मै नारायनायति समर पैतत्थ श्रिसोस्तानिपनल्स्वरे नमाः